देखिए एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है यहाँ पर? सिंबॉलिकल क्वेश्चन है। सिंबॉलिकल क्वेश्चन का मैंने आपको पहले भी कंसेप्ट बताया और अभी फिर बता रहा हूँ कि आपको P × Q मतलब P is father of Q, P father है किसका? Q का। या माइनस का मतलब है P sister of Q, plus का मतलब है P is mother of Q, divide का मतलब है P is brother of Q। अब इसमें इनको बाद में पढ़ो, पहले क्वेश्चंस लो। जैसे क्वेश्चन वन है कि आपसे बोला है कि D sorry B plus D multiply M divided by N, how is M related to B? M का B से रिलेशन बताना। अब आपको सिंबल देखना, जैसे प्लस का मतलब यही देखिए, P is the mother of Q, B is the mother of D, ये मदर है, ये हमें पता चल गया, राइट। अब मल्टीप्लाई का मतलब देखिए, P is the father of Q, यानी पहला वाला जो है P is the father of Q, तो यहां पर D क्रॉस M में D is father of M, ये फादर हो गया है ना। अब उसके बाद आते हैं, हमसे पूछा रिलेशन किसका है, M एंड B का, तो M और B का पूछा है, तो अब उसके आगे ना भी बना दो चलेगा। तो M जो है, D जो है फादर है किसका, M का, और B जो है इसकी मदर है, यानी ये ग्रैंड मदर हुई। तो अब ग्रैंड, अब देखो इसमें क्या है कंफ्यूजन, ग्रैंड डॉटर, ग्रैंडसन, अभी हमें ये नहीं पता कि M का जेंडर क्या है। अब हो सकता है M का जेंडर डिवाइड से पता चल रहा हो, अगर डिवाइड से पता चल रहा है तो लेंगे हम। P divided Q, P is a brother of Q, तो M is a brother of N, तो इसका जेंडर पता चल गया मेल है, मेल है तो इसका मतलब है ग्रैंडसन। और मान लो जेंडर पता नहीं होता तो ग्रैंड डॉटर और ग्रैंडसन भी आंसर हो सकता था। जैसे फिलहाल में N का जेंडर नहीं पता हमें, मेल फीमेल कुछ भी हो सकता है, तो अगर N और B का रिलेशन पूछते तो हम आंसर D देते, पर अभी आंसर हम C देंगे। तो यानी इस क्वेश्चन को करने में ये बाद में रीड करिए, पहले जो पूछा है वो बताइए। अब जैसे अगले क्वेश्चन को देखें, पूछा which of the following represent J is a son of F. J जो है वो F का सन हो, ये पूछा है कि कौन सा रिलेशन इसमें करेक्ट होगा, राइट। J, अब देखिए सन के लिए रिलेशन ये है, सन का रिलेशन यहाँ पे यहां से निकल सकता है, मल्टीप्लाई जरूर आना चाहिए, और साथ में J और F की बात कर रहे हैं तो ठीक है एक एक करके लेते हैं। देखिए J, आप ऑप्शन ए को देखिए, इसको ऑप्शन से करते हैं, J divided by R minus T multiply F। Divide का मतलब है J जो है वो ब्रदर है किसका, R का, ये ब्रदर है R का। माइनस का मतलब है P is a sister of Q, तो R जो है वो सिस्टर है किसकी, T की।
और मल्टीप्लाई का मतलब है P is a father of Q, तो T is a father of F। अब J F जो है वो J का सन हो, ठीक है, ये बोला है ना, देखो J is a son of F, तो ये आंसर नहीं है, कट कर दीजिए, कट कर दीजिए। ऐसे अब B पे आइए, थोड़ी सी प्रैक्टिस से ये भी समझ में आने लगता है कि आंसर कौन सा होगा। तो अब J प्लस R, देखिए J प्लस R कहाँ है, J plus R minus T cross F, तो J प्लस R, प्लस का मतलब क्या है, P is a mother of Q, तो J मदर है किसकी, R की। माइनस का मतलब है P is a sister of Q, तो R जो है वो सिस्टर है किसकी, T की। मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, P is a father of Q, तो T is a father of F, ये भी नहीं होगा आंसर, है ना, ये भी आंसर नहीं है क्योंकि नीचे आ रहा है, तो इसको भी छोड़ दीजिए। अब आइए C पर, जब आप C पे आएंगे तो J डिवाइडेड, देखिए क्या क्या दिया, J divided by M minus N cross F, इसको भी देख लें। तो J और M के बीच में रिलेशन देखेंगे तो J is brother of M, ये ब्रदर है M का। माइनस का रिलेशन देखेंगे तो P is a sister of Q, M is a sister of N, ये सिस्टर हो गई, राइट। अब मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, P is a father of Q, तो यहां पर N is a father of F, यानी ये भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, तो answer is none of these, answer is none of these, right. फिर अगला देखते हैं, which of the following represent R is a niece of M, ठीक है, मतलब R जो है वो भतीजी हो किसकी, R is R भतीजी हो M की, इनके बीच में एक फादर होंगे और यहां पर ये हो, ठीक है। अब आप अगर देखें तो M divided by, option A देखें, M divided by K multiply by T minus R, divide का मतलब है P is a, M is a brother of K, multiply का मतलब है P is a father of Q, K is a father of T, है ना, K is a father of T, और माइनस का मतलब क्या है, P is a sister of Q, तो T is a sister of R, ये सिस्टर हो गई, ठीक है, यहां पर ये फादर है। तो आपसे पूछा क्या है, R, R is a niece of M, यहां पर R का आपको जेंडर नहीं पता क्योंकि T माइनस R में P is a brother of Q, तो T ब्रदर है, माइनस सॉरी कहाँ minus, P is a sister of Q, तो T सिस्टर है किसकी, R की। अब आपको ये नहीं पता अभी कि R क्या है, है ना, जब R नहीं पता तो आंसर ये नहीं होगा, पर इससे कुछ मिलते जुलते ही आंसर होंगे। अब जैसे आप B पे जाओ तो M minus J plus R minus N, ठीक, ये तो मुश्किल है आंसर, है ना, ये तो मुश्किल है, इसको मतलब अब इसको जाओ चलो फिर भी देख लेते हैं। अच्छा ये हो एम माइनस, ठीक है, M minus J plus R minus N, minus किसका है, P is a sister of M जो है वो सिस्टर है जे की, ठीक है। प्लस का मतलब है P is a mother of Q, तो जे मदर है किसकी, आर की, ठीक है। अब आपको पूछा है आर इज अ नीस, तो यहाँ तो ये हो सकता है, ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ये इसकी सिस्टर भतीजी हुई। Yes, this is the right answer, this is the right answer, right. इस तरह से आप क्वेश्चंस को क्रैक कर सकते हैं, नोट कर लीजिए।